नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र तिवारी और आप देख रहे हैं jyotish mantraa. आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप में स्टूडेंट को अटेंडी कैसे बना सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कई बार कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो दूसरे बच्चे उनको muteunmute कर देते हैं, कभी-कभी उनको रिमूव भी कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि आपकी क्लास पूरी डिस्टर्ब हो जाती है। बार-बार बच्चे आपसे कंप्लेंट करते हैं कि सर मुझे किसी ने रिमूव कर दिया है या मुझे म्यूट या अनम्यूट कर दिया है। और कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जो टीचर्स को भी muteunmute कर देते हैं या रिमूव कर देते हैं और आप पता नहीं कर पाते कि वो बच्चा कौन सा है, जिसकी वजह से आप उसके ऊपर कोई एक्शन भी नहीं ले सकते। तो अगर आप इन चीज़ों से बचना चाहते हैं तो आप अपने माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप में एक छोटी सी सेटिंग कर लीजिए, जिससे आपको ये सारी परेशानी दूर हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि वो सेटिंग क्या है और वो कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए चलना पड़ेगा हमें अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो चलिए चलते हैं।
इसके लिए सबसे पहले चलना होगा हमें अपने टीम ऐप्स पे। तो देखिए हम टीम ऐप्स पे चले गए। अब यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में कैलेंडर पे जाएंगे। कैलेंडर के बाद आप ये ब्लू कलर का जो आप सर्कल देख रहे हैं, इस सर्कल पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हम हमारी क्लास को शेड्यूल करेंगे, जो भी हमारी क्लास है। तो मैं जो भी सब्जेक्ट में लेता हूँ, जैसे मैंने लिखा फिजिक्स, ये मैंने फिजिक्स ले लिया। क्लास डाल देता हूँ मैं, जैसे मैंने ट्वेल्थ क्लास डाल दिया, ठीक है। आप चाहे तो क्लास डालिए, अदरवाइज़ नहीं भी डाल सकते हैं। इसके बाद जो थर्ड ऑप्शन है शेयर टू चैनल, आप शेयर टू चैनल पे जाएंगे। अब आप यहाँ से अपना क्लास चुन लेंगे, जो भी क्लास आपको पढ़ानी है। जैसे मैंने ये लास्ट की क्लास चूज़ कर लिया, ओके। अब यहाँ पे देखिए ये नीचे आपको डेट और टाइम लिखा है, आप अपने हिसाब से जो भी आपको चेंज करना है यहाँ पे टाइम चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब हम देखिए राइट हैंड टॉप के ऊपर एक टिक का साइन बना हुआ, आप उस साइन को क्लिक कर दीजिए। ये क्लिक कर दिया हमने। तो इस तरह से आपने अपनी जो क्लास है वो शेड्यूल कर ली है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आप वो सारी एक्टिविटीज़ रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। इसके लिए आप अपनी जो क्लास आपने अभी शेड्यूल की है, आप उस क्लास को क्लिक करिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए सी मोर का ऑप्शन आ रहा है, इस सी मोर के ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे। जैसे आप सी मोर के ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक इस प्रकार का डिस्प्ले आपके पास आता है। तो आप ये जो मीटिंग ऑप्शन दे रखा है, आप मीटिंग, मीटिंग ऑप्शन को क्लिक कर दीजिए। मीटिंग ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो आपसे ये ब्राउज़र पूछता है कि किस ब्राउज़र से आपको ओपन करना है। जो भी ब्राउज़र आपके मोबाइल में हो आप कर सकते हो। मैं इसको क्रोम ब्राउज़र से ओपन कर रहा हूँ। जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को क्लिक करेंगे तो आप इस डिस्प्ले पे, इस इंटरफेस पे आप पहुंच जाएंगे। यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में एवरीवन लिखा हुआ, आप इस एवरीवन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थ्री ऑप्शंस आएंगे। एक है पीपल इन माई ऑर्गेनाइजेशन, एक है स्पेसिफिक पीपल और तीसरा है ओनली मी। तो आप जो थर्ड वाला ओनली मी है इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो सेव वाला बटन है आप इसको क्लिक कर देंगे।
जैसे आप सेव वाले बटन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डन लिखा हुआ जाएगा। इसका मतलब ये कि आपने ये काम कर दिया। अब आपको बार-बार ये प्रोसेस नहीं करनी है, बस एक ही बार करना है एक क्लास में। जितनी भी आप क्लास लेते हैं सभी क्लासेस में आप एक एक बार कर दीजिए, आपका काम ख़त्म। इसके बाद कोई भी बच्चा उस प्रकार की अब हरकत नहीं कर पाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो और उसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।